आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फ़ोटो देख रहे होंगे और मुझे लगता है कि आप सभी लोगों ने इनका नाम सुना होगा और आप देखिए कि हमेशा ये चर्चा में बनी रहती हैं। हाँ हाँ, मैं smriti ईरानी की बात कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब 2014 के पहले आप लोग जाएंगे तो महंगाई पर काफ़ी आंदोलन करती रहती थी स्मृति ईरानी साहब। और आप देखिए कि फिर अगर चर्चा का दूसरा कारण बताएं तो आप देखेंगे कि राहुल गांधी को इन्होंने ही हराया है 2019 के लोकसभा चुनाव में, तो इसके कारण भी काफ़ी पॉपुलर लीडर मानी जाती हैं। और हमारे देश की राजनीतिज्ञ हैं, तो मुझे लगता है कि एक सामान्य जानकारी आपके पास राजनेताओं के बारे में होना चाहिए कि आपका नेतृत्व किस तरह के मंत्री कर रहे हैं, कितने पढ़े लिखे हैं, समझ रहे हैं आप लोग। तो स्क्रीन पर आप लोग समझ रहे हैं, यह है smriti ईरानी। और इनकी अगर हम लोग बात करें वास्तविक नाम की, पूरा नाम है इनका smriti zubin irani और इन्हें भारतीय बहू भी कहा जाता है। स्मृति मल्होत्रा इनका बचपन का नाम है। इनका जन्म हुआ था 23 मार्च 1976 में, यानी कि जिस समय हमारे देश में राष्ट्रीय आपातकाल इमरजेंसी लगाई गई थी और सभी आप जानते होंगे कि इंदिरा गांधी के समय की बात है, तो उसी समय आप देखिए इनका जन्म हुआ था भारत में। और नई दिल्ली भारत में इनका जन्म हुआ था। और अजय कुमार मल्होत्रा पंजाबी थे, इनके पिता थे पंजाबी खत्री, और माता शिवानी बख्शी ये बंगाली थी, तो पिता पंजाबी थे और माता बंगाली थी। और पति की बात करें तो जुबिन ईरानी, जो आप सभी जानते हैं कि बिजनेसमैन हैं, व्यवसायी हैं। इनके बेटा का बेटा है जोहर ईरानी और बेटी का नाम है जोइस ईरानी। ठीक है, अगर हम लोग इनके पढ़ने लिखने की बात करें ईरानी की, स्मृति के, तो Holy Holy Child Auxilium School New Delhi से इन्होंने अपनी शिक्षा ली हुई है। दिल्ली विश्वविद्यालय में भी पढ़ा हुआ है इन्होंने, कला में स्नातक किए हुए हैं। और व्यवसाय की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि भारतीय राजनेता तो है ही, पूर्व मॉडल भी रह चुकी हैं, एक्टर्स भी रही हैं, टेलीविजन अभिनेत्री भी रही हैं और निर्माता भी रही हैं। और किस पार्टी से जुड़ी हुई हैं? भारतीय जनता पार्टी से जुड़ी हुई है, बीजेपी से जुड़ी है, भाजपा पार्टी जिसे कहते हैं आप लोग। स्मृति ईरानी की अगर हम लोग टीवी कैरियर की बात करें तो साल उन्नीस सौ अंठानवे में मीका सिंह के साथ सावन में लग गई आग एल्बम के एक गीत में दिखाई दी थी पहली बार। और साल 2000 में आप देखेंगे उन्होंने आतिश और हम हैं हम हैं कल आज और कल शो के साथ एक अभिनेत्री के रूप में टेलीविजन पर शुरुआत की और दोनों सीरियल स्टार प्लस पर प्रसारित हुए थे।
फिर आप देखेंगे स्मृति को पहली बार टीवी निर्माता शोभा कपूर, एकता कपूर की मां ने देखा था और वह बैकमैन के ऊ लाला नामक शो के निर्माता के साथ काम कर रही थी, काम कर रही थी। इसके बाद आप देखेंगे साल 2000 के मध्य जब उन्होंने स्टार प्लस पर एकता कपूर के प्रोडक्शन क्योंकि सास भी कभी बहू थी में तुलसी भी ईरानी की भूमिका निभाई तो वह एक घरेलू नाम बन गई और यह सीरियल आप सभी जानते हैं कि 8 साल तक चला और स्मृति भारत की सबसे चहेती बहू बन गई और इसीलिए भारत की बहू भी कहते हैं। स्मृति का कहना है कि हालांकि उन्होंने सीरियल का भी का एक भी एपिसोड कभी नहीं देखा। अपनी टीवी कार्यकाल से पहले स्मृति ने कई मॉडलिंग असाइड असाइनमेंट भी किए थे और 2007 में उन्होंने सोनी टीवी के धारावाहिक विरुद्ध के साथ एक टीवी निर्माता के रूप में अपनी शुरुआत की थी। कथित तौर पर उन्होंने एकता कपूर के साथ मतभेद विकसित किए और 2007 में शो छोड़ दिया। हालांकि 2008 में उन्होंने एक विशेष एपिसोड में वापसी की थी। पर आप देखेंगे उन्होंने शो टीवी टीवी शो में ये जलवा है, जलवा ये है जलवा की मेजबानी की, जो एक डांस रियलिटी शो था जो 2008 में आप देखेंगे नाइन एक्स पर प्रसारित हुआ था। फिर आप देखेंगे 2001 में ही जी टीवी के रामायण में सीता का भी पौराणिक भूमिका इन्होंने निभाई हुई थी। फिर इनका कुछ फिल्मी कैरियर भी रहता है। 2010 में उन्होंने फिल्म मलिक एक से हिंदी फिल्म की शुरुआत करती हैं। फिर आप देखेंगे 2011 में उन्होंने फिल्म जय बोलो तेलंगाना से तेलुगु में शुरुआत करती हैं। 2012 में फिल्म अमृता से बंगाली फिल्म की शुरुआत की इन्होंने और उसने विभिन्न थिएटर प्रोडक्ट प्रोजेक्ट किए। पहला हिंदी नाटक कुछ तुम कहो कुछ हम कहा और इसके बाद उन्होंने अपना पहला गुजराती नाटक मनी बैन डॉट कॉम शीर्षक से किया। उन्होंने जय बोलो तेलंगाना नामक एक तेलुगु नाटक भी किया। तो एक क्षण की फिल्मी कैरियर रह गया हो गया। फिर आप देखेंगे राजनीतिक पारी की अगर बात करें, राजनीतिक यात्रा की, तो आप देखेंगे 2003 में जब क्योंकि साहस भी कभी बहू थी अभी भी अपने चरम पर था, स्मृति भाजपा में शामिल हो जाती हैं, यानी कि बीजेपी पार्टी को ज्वाइन कर लेती हैं। एक ऐसी पार्टी जो उस समय एक हाई प्रोफाइल शोबीज स्टार की देखभाल कर रही थी। साल 2004 में आप देखेंगे दिल्ली के चंडी चौक से लोकसभा चुनाव लड़ा और कांग्रेस उम्मीदवार कपिल सिब्बल से हार गए। और उसी वर्ष आप देखेंगे भाजपा की महाराष्ट्र युवा शाखा की ये अध्यक्ष बनाई जाती हैं। फिर आप देखेंगे साल 2009 में उन्हें भाजपा की केंद्रीय समिति केंद्रीय समिति के कार्यकारी सदस्य के रूप में भी नामित किया गया था और उसी साल उन्हें नई दिल्ली में विजय गोयल की उम्मीदवारी के लिए प्रचार भी किया था। 2014 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने अमेठी के उत्तर प्रदेश की अमेठी निर्वाचन क्षेत्र से राहुल गांधी के खिलाफ चुनाव लड़ा, लेकिन चुनाव हार जाती हैं। और आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश राजनीति की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ देखेंगे लोकसभा में 80 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, विधान सभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं। और इसीलिए आप देखते हैं कि सभी राजनीतिक पार्टियों की निगाहें उत्तर प्रदेश पर रहती हैं और आपके अधिकतर प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं। अभी वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी साहब को देख लीजिए, ये बनारस से चुनकर आते हैं, संसदीय क्षेत्र इनका बनारस है।
और आप देखेंगे कि कहा जाता है ऐसा कि दिल्ली की जो सत्ता है ना, इसका रास्ता कहाँ से होकर जाता है? लखनऊ से होकर जाता है। और आप देखेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें 26 मई 2014 को अपने कैबिनेट कैबिनेट मंत्री के रूप में, मानव संसाधन विकास मंत्री के रूप में नियुक्ति की जाती है, जिससे वह इस समय कम उम्र की कैबिनेट मंत्री बन गई थी। वह हमेशा रैलियों और प्रचार के लिए मांग में रही क्योंकि वह हिंदी, अंग्रेजी, गुजराती, मराठी और बंगाली में धारा प्रवाह हैं। और आप सभी जानते हैं कई क्षेत्रों में प्रचार भी करती रही। 2019 के लोकसभा चुनाव में स्मृति ने कांग्रेस अध्यक्ष गांधी को राहुल गांधी को अमेठी में पराजित किया गया था। और अभी आप सभी जानते हैं महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं भारत सरकार में। तो एक तरह से आप लोग स्मृति ईरानी से एक और बात सीख सकते हैं कि अगर आप हमेशा लगे रहते हैं किसी काम में तो उसमें सफलता हासिल कर लेते हैं। 2014 में राहुल गांधी से चुनाव हारने के बाद इन्होंने स्मृति ने कहा, आप सभी को मालूम होना चाहिए कि अमेठी को छोड़ा नहीं था, वो वहाँ पाँच साल तक मेहनत करती रही, तब जाकर उन्हें सफलता मिली। इन्हें कुछ पुरस्कार भी दिए गए हैं। स्मृति ईरानी को क्योंकि सास भी कभी बहू थी, सीरियल में तुलसी का किरदार निभाने के लिए लगातार चार सालों तक इंडियन टेलीविजन अकादमी दिया गया। 2001, 2002, 2003, 2004 सालों के लिए इन्हें पुरस्कार दिया गया। यही अकादमी पुरस्कार उन्हें 2010 में भी दिया गया। और स्मृति ईरानी को 2003, 2002, 2003, 2006 में इंडियन टेली अवार्ड से भी सम्मानित किया गया। उन्हें 2005 में ग्रेट वीमेन अचीवर्स अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। और गर्व इंडियन टीवी टीवी अवार्ड्स में उन्हें 2014 में best TV personality of the decade award से भी सम्मानित किया गया। स्मृति ईरानी केवल देश की मन, केवल मंत्री ही नहीं बल्कि इसके पहले उन्हें टीवी पे बात और कई भूमिकाएं निभाई हुई हैं, आपको बता चुका हूँ। देखिए स्मृति ईरानी से जुड़े कई विवाद भी हैं और आप देखेंगे कि जब भी कोई राजनेता होता है तो उससे विवादों का जुड़ना स्वाभाविक सी बात हो जाती है। मोदी पर किया था इन्होंने हमला, तो मोदी की एक समय विरोधी भी रह चुकी हैं। साल 2004 में स्मृति ने नरेंद्र मोदी पर हमला करते हुए कहा था कि उन्हें गुजरात के मुख्यमंत्री का पद छोड़ देना चाहिए। स्मृति ने गुजरात दंगों को लेकर कहा था कि नरेंद्र मोदी को इस्तीफे इस्तीफा दे देना चाहिए। वहीं स्मृति के इस बयान से पार्टी नारा, काफी नाराज हुई थी और पार्टी ने स्मृति को अपना बयान वापस लेने को कहा था, जिसके बाद स्मृति ने की कार्रवाई से बचने के लिए अपने इस बयान को वापस भी ले लिया था। और अभी आप देखिए कि प्रधानमंत्री मोदी के काफ़ी खास मंत्री हैं। डिग्री को लेकर भी विवाद रहा है। स्मृति ईरानी को सबसे ज़्यादा जिस विवाद से परेशान किया है वो है उनकी डिग्री को लेकर। दरअसल स्मृति ईरानी ने सन 2004 के लोकसभा चुनाव के लिए भरे अपने हलफनामे में अपनी उच्च शिक्षा बीए बताई थी, जो कि उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से की थी। जब स्मृति ईरानी 2014 की लोकसभा में जो हलफनामा भरा गया, उस हलफनामे में उन्होंने अपनी शैक्षणिक योग्यता बीकॉम भरी थी। दो नामांकन में बताई गई अलग अलग शैक्षणिक योग्यता के कारण उनका काफी विरोध भी झेलना पड़ा था और ये मसला कोर्ट तक जा पहुंचा था। जिस समय स्मृति का ये विवाद हुआ था उस समय उन्होंने मानव संसाधन विकास मंत्री का पद संभाला हुआ था। तो मुझे लगता है कि देखिए सच लिखा करिएगा जहां भी आप लोग, क्योंकि देखिए वहां सच का ही हकीकत रहती है, ठीक है, आगे आपको सुधार करने की गुंजाइश ही नहीं रहती है। अध्यक्ष की नियुक्ति पर विवाद। मानव संसाधन विकास मंत्री रहते हुए जिस दूसरे विवाद ने स्मृति को घेरा था वो था नागपुर के Visvesvaraya national institute of technology के चुने गए अध्यक्ष को लेकर। स्मृति पर आरोप लगाया गया था कि उन्होंने इस पद के लिए विश्राम जामदार को इसलिए चुना क्योंकि उनका ताल्लुक आरएसएस से है। और अभी आप देखेंगे जितने भी बीजेपी में बड़े नेता हैं वो सभी आरएसएस से निकले हुए हैं। जर्मन और संस्कृत भाषा को लेकर भी विवाद में रही हैं। बतौर मानव संसाधन विकास मंत्री रहते हुए स्मृति ईरानी द्वारा केंद्रीय विद्यालय में पढ़ाई जाने वाली जर्मन भाषा भाषा को विषयों से अलग करने के फैसले पर भी काफी विवाद हुआ था। दरअसल स्मृति ईरानी ने स्कूलों को 2014 में आदेश दिया था कि वो अपने स्कूल में जर्मन भाषा की जगह बच्चों को संस्कृत पढ़ाएं। इतना नहीं, इस मसले पर जर्मन चांसलर एंजेला मार्केल ने नरेंद्र मोदी से बात भी की थी, तो उस समय भी ये काफ़ी सुर्खियों में रही थी। रोहित वेमुला आत्महत्या विवाद में भी इनका नाम रहा था। हैदराबाद विश्वविद्यालय के छात्र रोहित वेमुला की खुदकुशी को लेकर मानव संसाधन विकास मंत्री स्मृति पर कई आरोप लगे थे और स्मृति पर आरोप लगाया गया था कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने श्री श्रम मंत्री बंडारू दत्तात्रेय और बीजेपी की छात्र शाखा और अखिल भारतीय विद्यालय परिषद के द्वारा की गई शिकायत पर हैदराबाद विश्वविद्यालय के कुलपति को वेमुला सहित दलित छात्रों के खिलाफ कठोर कदम उठाने पड़े थे, जिसके कारण इस छात्र ने आत्महत्या कर ली थी। और पार्टी में कई बार बदला गया इनका पद। 2014 में बीजेपी के सत्ता में आने आते ही स्मृति ईरानी को मोदी के कैबिनेट में जगह मिलती है। उन्हें पार्टी द्वारा देश का मानव संसाधन विकास मंत्रालय भी मिलता है। वही कुछ समय बाद उन्हें ये मंत्रालय वापस ले लिया जाता है। इसके बाद उनको कपड़ा मंत्रालय की जिम्मेदारी जीत जाती है। फिर कुछ समय बाद स्मृति ईरानी को देश का सूचना और प्रसारण मंत्रालय सौंपा जाता है। तो यही कहानी रही है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एक पावरफुल लेडी आप लोग कहिए, बीजेपी में कद्दावर नेता है, तो इनकी कहानी अभी तक तो यही रहती है। आगे किस तरह से इनका प्रदर्शन रहता है, क्या रहता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। आप लोग फिलहाल एंजॉय करते रहिए, पढ़ते रहिए, देश के नेताओं के बारे में जानते रहिए। और किसी के बारे में बात करनी हो तो बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे, ठीक है।